हेलो एवरीवान वेल्कम बैक टू आ चैनल ट्रॉपिकल साइन्स दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 10 स्टैंडर के चैप्टर नमर नाइन के बारे में डैट इस कार्बन कंपाउंड जिसमें आज का हमारा टॉपिक होगा रिप्रेजेंटेशन ओफ कोव कोवालेंड कंपाउंड तो यहरा हम सबको पता है कि जो केमिकल बॉन्ड होता है ना तो कि फॉर्म होता है जस्ट बाइशेरिंग ऑफ एलेक्ट्रॉंस बिट्वेंड टू एटम्स उसको हम क्या बोलता है कोवालेंड बॉलत बहुत बढ़िया जब किसी भी कोवालेंड मैं हम कैसे दिकार ररॉफर अच्षण ज करते यहां पर हमने मिखेनल का मॉलिक्यूल का एक्जेंपल ले रखेंगा थैप अच्छा इसमें अगर कार 57 की इन फशे कंद पर सर्किलेंगं हार यह बात में बहुत बढ़ियां तो यहां पर हम लोग Sachen क्या कठेंख जो बॉंड्स होते हैं जो उति हूं रिप्रेजेंट करते हैं और से हैं जैसे कि आप यहां डायोड्राम में देख पा रहे हूं यहां पने सब्सक्राइब करणон कर रही हूं और फाइनली आपका है ना मिध्यन का मॉलिक्यूल फॉर्म हो जाता है आरे बात सब्सक्राइब बहुत बढ़िया है सेकेंड अगर हम स्रक्चर की बात करें तो आपको दे रखा लाइन स्रक्चर लाइन स्रक्चर में क्या होता देखो जैन से वही एक्जैम्पल हमने कंसेडर किया है यहां पर आप मिध्यन के मॉलिक्यूल को देखो यहां से डॉट की बज़ए आप यहां पर एक लाइन है ना एक स्ट्रेट लाइन यहां पर ड्रॉग कर देते हूँ क्या डॉन करते हैं आरे बात समय बहुत बढ़िया यहां पर वन सिंगल बॉन इसका मतलब इसके कितने खुरों धर लैक्टरों को इत्य है नेख्ट मेथड आपको दे रख है डाड़िस बौल स्क्राइब करता रासु पर आले बाध बढ़ा Hamilton नेक्स आपको दें रखा है स्पेस्विलिंग स्पेस फिलिंग मॉडल में क्या होता है यहां जितने भी उते ऊसको नहीं किया जाता है राइत कली यहां पर आधम सको दिखाया जाता है और एक कितना वॉल्यूम पॉकूपाई कर रहा है उसको शोग कि जाता है आरे बातों में बहुत बढ़ यहां तो इस तरीके से यह सारे representation के आपको यहां पर है ना structures दे रखे हैं आई हूँ आपको समझ में आया होगा आगे बढ़ जाते हैं कि ना देखो आगे आपको दे रखा ड़िस electron dot structure एंड आपका line structure ठीक है इससे पहले अभी हमने देखा था कि ball and stick मॉडल आपका space filling model जो दोनों भी मॉडल्स है वो आपको higher classes में details में मिलेंगे ठीक है यहां पर अभी हम 10 standard लेवल पर electron dot structure और line structure की बात करने वाले देखो द्यान से यहां पर different different compounds के लिए है ना different molecules के लिए आपको यहां पर electron dot structure और आपका line structure दे रखा है आए इसको वन बेवन ड्रॉ करते हैं कैसे दे रखा है देखो द्यान से कि सबसे पहले आपको दे रखा hydrogen के लिए ठीक है तो hydrogen का जो molecule होता है हमें पता है h2 होता है यहां पर देखो द्यान से दो dot यहां पर denote कर रहा है बीच में दो dot क्यों है just because one dot आपका पहले वाले hydrogen का है वाल दूसरा अपको उसका लाइन structure बनाना है अगर आप oxygen की बात करोगे तो मैं पता है उक्सिजन का वैलेंस electron कितना होता है six होता है रही तो यहां पर उसकी वैलेंसी कितनी हो गई है कि नहीं six को यहां पर double bond बन जाता है कितना बन जाता है double bond बन जाता है इसी को अगर आप लाइन structure में लिखोगे तो यहां पर यहां पर आपके आ जाएंगी आरे बात सब्सक्राइब आपको कई के रखेंगे जो एक्स्ट्राण से बांडिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं इसलिए इसको लोनपेर कहा जाता है क्या जाताया लोन फैर्या आपका लोन पैर की तरह एक्ट करेगा तो आगे आपको नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल के लिए दे रखा है नो हमें पता नाइट्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है थ्री होती है राइट अच्छा तो नाइट्रोजन की वैलेंसी थ्री है इसका मतलब क्या हुआ कि नाइट्रोजन अपना ट्रिपल बॉंड एक नाइट्रोजन का आटम तीन इलेक्ट्रोन पाइटिसिपेट करेगा तो इस तरीके से टोटल सिक्स इलेक्ट्रोन हो जाते हैं इसका मतलब कितना बॉंड होगे हैं तीन बॉंड होगे यहनि ट्रिपल बॉंड होगे आरे बात समय बहुत बढ़िया इसी का अल्टरनेटिव अगर आप लाइन स्रक्चर बनाओगे तो आप यहां देख सकते हो यहां ट्रिपल बॉंड यहां पे हमने ड्रॉक कर रखा है यहां पे भी नाइट्रोजन के पास दो एक्सेस इलेक्ट्रॉन से देखो यहां आपका लोन पैर की तरह एक्ट करने वाले आरे बात समय बहुत बढ़िया तो इसी तरीके से यहां पे डिफरेंट डिफरेंट के लिए क्लोरीन के लिए हैना वाटर के लिए नाइट आमोनिया के लिए सब के लिए दे रखा है आरे बनाते है और इसके अगर हम structure की बात करें तो इसका सिंपले structure क्या होता है आपका मिध्यन का molecule है कि नहीं अच्छा अगर हम इसको compare करें ना other elements के मुकाबले तो इसका nature बहुत ही different होता है इसलिए इसी वज़े से आपका है ना इसके number of compounds extremely large होते है अगर हम बात करें entire living kingdom की या फिर आपके body की तो सारी चीज़े जो है किस से मिलके बनी है आपका carbon से मिलके बनी है यहीं millions of molecules अगर उसके range की बात करें starting from simplest methane molecules से लेके extremely big molecules यहीं DNA molecules जो होते है उस सब किस से मिलके बनें आपके carbon से मिलके बनें इसका molecular mass का range आपको कहां तक दे रखा रैडिस 10 raise to power 12 आप just imagine करिए कितना बड़ा number है रैड अच्छा यहापे अगर हम carbon के characteristics की बात करें रैड तो वेटा आपको यहाँ पर 4 characteristics दे रखे तो यहाँ पर टूटल आपको 4 characteristics दे रखें जिसमें सबसे पहला दे रखा रैडिस काडिनेशन पावर क्या होता है तो यहार कार्बन जो होता है इसके पास एक unique ability होती है तो फॉर्म स्ट्रॉंग कोवेलेंट बॉन्ड विद अधर कार्बन एटम्स यानि एक कार्बन एटम अधर कार्बन एटम्स के साथ है ना बॉन्ड बना लेता है यही unique ability को क्या बोलते है आपका catenation power बोलते है यहाँ पर देखो रहान से वो कार्बन एटम आपका है ना दूसरे कार्बन एटम के साथ दो तरीके से बॉन्ड बना सकता है पहला तरीका होता है open chain में और second तरीका होता है close chain में राइट अच्छा open chain जो होता है वो आगे जाके further दो पार्ट में divided है सबसे पहला होता है straight chain और second होता है आपका branch chain वाइल आपका close chain जो होता है वो आगे जाके किसमें divided है ring chain में ठीक है यहाँ तक अच्छा यहाँ पर आप देख सकते हो carbon जो है straight है ना एक के आग good अगर हम ring chain की बात करें तो यहाँ पर carbon देखो जान से close manner में ring की तरह क्या है connected है तो यह जो special ability होती है इसी को हम क्या बोलते है catenation power बोलते है second property की अगर हम बात करें तो आपको दे रखा single and multiple bonds ना तो carbon की खासियत यह होती है कि दो carbon की बीच में है ना आप single bond भी बना सकते हो double bond भी बना सकते हो और आपका triple bond भी बना सकते हो ठीक है यह ability स्रिफ carbon के पास पाई जाती है देखो ध्यान से यहाँ पर अब देख सकते हो अगर carbon की बीच में हैना carbon carbon की में single bond है उसको हम और carbon carbon की बीच में double bond है तो को हमickened और carbon carbon कार्बन की बीच में ट्रिपल बॉंड है तो उसको हम एल काइन बोलते हैं आरे बात सब्सक्राइब बहुत बढ़िया नेक्स्ट आपको दे रखा डड़िस यह एक जो प्रॉपटी ऐसी होती है है ना जिसकी वज़े से कार्बन के है ना बहुत सारे एक्स्ट्रीमली लार्ज नंबर ओफ कंपाउंड्स फॉर्म होते हैं यह बात सब्सक्राइब अगर आप इसको कंपैर करोगे किसी अधर आइटम्स के साथ जैसे मालो हाइट्रोजन ह ोगे तो हाईड्रोजन की वैलेंसी तोन है आक्सियन की वैलेंसी वैलेंसी थी है यह लेकिन कारवं की वैलेंसी हो क्या है सबसे ज्यादा या mistी ओने के वज़hãए स Rs. revenue क्या कटता है वहां एधर सब्सक्राइब बहुत बढ़त है लेकिन structural formula क्या होता है different होता है उसी को हम क्या बोलते है isomerism बोलते है example आप देखोगे ध्यान से तो आपको c4 h10 दे रखा है यहनि butane दे रखा है ठीक है तो यहां पर आपको पहला वाला अगर आप diagram को ध्यान होगे तो यानि butane को आपने कैसा लिखा है straight chain में लिखा है राइट अच्छा वाइल सेकंड diagram में आप देख सकते हो butane को कैसा लिखा है brand chain में लिखा हुए राइट अच्छा तो दोनों को अगर आप compare करोगे तो दोनों का molecular formula क्या है c4 h10 लेकिन structural formula क्या है अलग अलग है आरे बात समया है बहुत बढ़िया तो यह जो प्रॉपर्टी होती है यह फिनॉमेना होता है इसको हम क्या बोलते हैं isomerism बोलते हैं आरे बात समय है बहुत बढ़िया यह दोनों compound एक दूसरे के क्या हो गया है isomerse कहलाते हैं ठीक है यह चीज़ आपको याद रखना है तो इस तरीके से आए हो आपको चारो प्रॉपर्टी समझ में आए होगी ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू